सो मेरा जर्नी एकदम जब मैं बच्चा था तभी से मेरा स्टार्ट हो गया था। और मेरे फैमिली चाहते थे कि मैं डांस करूँ, ये बूगी वूगी वगैरह ज़्यादा देखते थे, तो वो भी चाहते थे कि हाँ उनका भी बच्चा डांस करे। बट मेरे को कभी इतना पसंद नहीं था dance. I was never a big fan of dancing, but मेरे को क्रिकेट, फुटबॉल ये सब ज़्यादा पसंद था। तो वहाँ से वो लोग ने मुझे डांस क्लास में डाल दिया और उधर से मेरा जर्नी स्टार्ट हो गया। बट उसके बाद मैंने डांस क्लास जल्दी क्विट कर दिया था। एंड then फिर लेटर ऑन I realise कि नहीं चलो, people appreciate my dancing and people love my dancing, तो मैं स्टार्ट करता हूँ प्रोफेशनल लेवल पे। So I started going to a dance class in Nala Sopara, Rohan and group basically, yeah the oldest, yeah.
Ronan
तो वहाँ से मेरा OGs या, और वहाँ पे मेरे पहले पहले टीचर थे राजा सोलंकी, राजा सर।
the OGs.
तो वहाँ से मैंने डांस स्टार्ट किया, प्रॉपर सीखना, लॉकिंग, पॉपिंग, हाउस, बेसिक्स, सारे फाउंडेशंस वगैरह वहाँ से क्लियर किया।
Okay.
Then वहाँ से मैं गया मयूरेश सर के पास, मयूरेश वाडकर। हाँ, तो मैं उनका असिस्टेंट बन गया एंड उन्होंने बहुत टेक्निक सिखाया, बहुत बैले सिखाया मुझे, एंड बॉडी को समझने में बहुत उन्होंने बहुत हेल्प किया। तो वहाँ से मुझे थोड़ा बहुत, बहुत थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। एंड अनफॉर्चुनेटली मेरा एडमिशन हो गया इंजीनियरिंग कॉलेज में। सो एक छोटा सा ब्रेक लग गया मेरे डांसिंग जर्नी में।
तो ये आपने लेकिन 4 साल में जैसे आपने कहा आपकी टीचर्स काफ़ी सपोर्टिव थे, ठीक है, तो मतलब आपने डांस कॉलेज में आपका ऑलरेडी जलवा दिखा दिया था आप बोल रहे हैं मतलब।
या Not exactly जलवा नहीं, बट उन्होंने मेरे को टीवी में देख लिया था, लाइक बैकग्राउंड डांसिंग और वो सब करते हुए देख लिया था।
ओके।
तो वो नॉर्मली इंजीनियर्स के लिए बहुत बड़ी बात है, फॉर अस, फॉर डांसर्स के लिए तो ऐसा है कि हाँ चल बैकग्राउंड डांसिंग कर रहा है, चलो पीछे नाच रहे हैं, या फिर ऐसा नहीं कि अपना अपना मूविंग प्रॉप नहीं बनते अपन ये रियलिटी शो में ऐसा कुछ पकड़ के खड़े हैं।
हाँ हाँ, यस यस, समझ गया समझ।
तो वैसे भी मैं एक दो बार टीवी में दिखा तो people used to be like Kartik तो टीवी में आ रहा है, सो they started supporting. वहाँ से मेरा ऐसा, ये लास्ट ईयर की बात है, ये लास्ट ईयर में सब अपना प्रोजेक्ट वगैरह ये सबमिट करते करते मैं ये सब चीज़ सोच रहा हूँ। तो मैं मम्मी को बोल दिया नहीं मम्मी ये डिग्री करने के बाद I was planning to do masters, तो मास्टर्स तो नहीं करूँगा और उसके बाद मैं जॉब भी नहीं करूँगा, I want to focus in this dance.
Dance completely.
And मतलब मम्मी पापा को कन्विंस करना it was a big task. The biggest task was mummy papa को मतलब वो एहसास दिलाना कि नहीं आपका बच्चा सेफ है, कर लेगा कुछ ना तो कुछ डांस में। तो लेटर ऑन चलो उसके बाद तो मैंने चूज़ कर लिया, आफ्टरवर्ड्स मैंने डिसाइड कर लिया कि I take it as a profession, कुछ डाउट नहीं, मम्मी पापा को कैसे भी वो लोग कुछ भी बोलते हैं सुन के ले लेने का, लेकिन अपने काम पे चले जाने का। This was my mindset. उसके बाद कुछ छोटा छोटा ये चीज़ें होने लग गया ना, तो डैड को रियलाइज़ हुआ कि हाँ कुछ करेगा ये, like we won this Indian hip hop. तो उनको मैंने समझा है कि now right now we are currently the best team in India. तो उनको समझा हाँ चलो बहुत बड़ा चीज़ है।
सो आप indian hip hop के पहले आप लोग कैसे आए, कैसे आप लोगों ने क्रू बनाया?
Veterans is like veterans वो बोलते हैं ना एक टैटू होता है, वैसा veterans मेरे दिल पे छपा हुआ है। It's like वो कोई भी ऐसा रब नहीं कर सकता। veterans बहुत हम लोगों ने बहुत यार बहुत खतरनाक मेमोरी शेयर की एक दूसरे के साथ। और veterans वाज लाइक पहले मैं और Alex used to work in Bollywood and we used to do a lot of संगीत वगैरह बहुत होता था ना, पैसे के लिए हम लोग इधर उधर काम करते थे बहुत ज़्यादा। तो उसके बाद लेटर ऑन I realised कि इसके लिए तो अपन ने डांस चालू ही नहीं किया है। मेन डांस क्यों चालू किया? क्योंकि we wanted to achieve our dreams, क्योंकि अपन को ये पसंद है, अपन को करना है ये चीज़। तो ये संगीत वगैरह अपन पैसे के लिए कर रहे हैं। तो later on I told Alex कि ऐसा हमको नहीं करना चाहिए, अगर ऐसा करना है तो मैं तो इंजीनियरिंग में मैं खुश था, तो मैं इधर क्यों आया। तो उसके बाद मैंने एलेक्स को समझाया कि अपन कुछ करते हैं। तो हम लोग क्लियर नहीं थे कि हम लोग टीम बनाएंगे क्या करेंगे, बट कुछ करना है, कुछ करना है तो कुछ नाम के लिए करना है, not for money, not for fame, but at least for our skills, हम लोग का ग्रोथ। तो हम लोग ने फिर बनाया हम लोग का क्रू, we started training, सिर्फ training purpose, not for बहुत बड़ा ऐसा कुछ ये नहीं था, बहुत बड़ा मोटो नहीं था कुछ, सिर्फ ट्रेनिंग करेंगे, ग्रोथ करेंगे। फिर हम लोग ने डिसाइड किया कि चलो we'll start doing competitions. फिर हम लोग ट्रेनिंग करते करते we participated in pods. That was our first competition. पूरा इतना बड़ा कॉम्पिटिशन, सबको पता ही है पावर ऑफ देसी स्ट्रीट्स कितना बड़ा होता है। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में हम लोग फोर्थ रैंक हुए। Indian hip hop was our ultimate dream, क्योंकि एंड ऑफ the day हम लोग को HHI करना था, लाइक किंग्स, जैसा किंग्स ने किया वैसा हम लोग को HHI करना था। और जैसा देसी ऑपर्स ने किया है, देसी ऑपर्स ने भी इंडिया को रिप्रेजेंट किया था फिर 13.13, तो हम लोग को भी ऐसा करना था, इंडिया को रिप्रेजेंट करना है and we want to make our country proud. और सारे डांसर्स का बोलना चाहिए कि यस these guys are, तो वैसा हम लोग को कुछ करना था। तो indian hip hop तक हम लोग ने एक ऐसा एक प्लान बनाया था, indian hip hop तक ये कॉम्पिटिशन, ये कॉम्पिटिशन, ऐसे यहाँ पे कॉम्पिटिशन होने वाला है, ऐसा करके प्लान करते करते फिर एक एक करके पार्टिसिपेट किया। और हम लोगों ने ऐसा सोचा नहीं कि हम लोग फर्स्ट जीतना है, सेकंड आना है, थर्ड, सिर्फ जाके पार्टिसिपेट करना है। बट हम लोग का लक इतना अच्छा या फिर हम लोग ने इतना अच्छा परफॉर्म किया, पता नहीं हम लोग हर एक इसमें फर्स्ट है लिटरली। सिर्फ एक experience stage में हम लोग थर्ड आए, बाकी जितने भी कॉम्पिटिशन सब में फर्स्ट आए, including Indian hip hop.
That's great,
Indian hip hop का प्रीलिम्स, सेमी एंड फाइनल तीनों में फर्स्ट।
that's great.
हाँ, तो फिर हम लोग काफ़ी ऐसे हो गए कि नहीं भाई अभी ये जो अभी क्रू बना है, this is like God's blessing, मतलब ये गॉड ने हम लोग को एक डेस्टाइन किया है, एक डेस्टिनी पे लेके आया कि तुम लोग इसी के लिए बने हो। तो हम लोग ने फिर सोचा नहीं अभी इसको यहाँ पे स्टॉप नहीं करना है, let's take this, let's take this, let's take. फिर वहाँ पे D+ तक हम लोग चले। फिर D+ में बहुत सारे थोड़ा होता है मिसअंडरस्टैंडिंग होता है, फिर थोड़े बहुत झगड़े हुए और फिर समझा। तो फिर मैंने डिसाइड किया कि I quit.
रियलिटी शो करें, हम लोग को करना है तो इंटरनेशनली करना है, इंडिया का कुछ करना नहीं, ऐसा हम लोग का एक थॉट था। और प्लानिंग ये था D+ में जाने का, मेरा, हिमांशु दुलानी एंड तुषार शेट्टी।
आप लोग तीनों ट्राई में।
<laughs> यस, तो हम लोग तीनों जाने वाले थे और फिर हम लोग ने डिसाइड भी कर लिया। फिर अनफॉर्चुनेटली तीनों भी बिजी आर्टिस्ट है भाई, तीनों भी सब एक एक जगह पे बिजी। तो इस बार लाजवंती मैम करके अंदर अपना लाजवंती को तो सब लोग जानते हैं, तो लाजवंती मैम का कॉल आ रहा है, कार्तिक क्या हो रहा है, हिमांशु को कॉल कर कोई उठा नहीं रहा है, तुषार शेट्टी मेरे को भाव नहीं दे रहा है, क्या हो रहा है, वीडियो नहीं आ रहा है।
Yes yes,
तो हम लोग के पास वर्ल्ड ऑफ डांस का वीडियो था और मैं परेशान हो गया था लिटरली। वो कॉल कर रहे हैं, फिर उमेश भाई करके एक है, he used to coordinate with me, तो वो कॉल कर रहे, कार्तिक प्लीज़ दे दे यार, प्लीज़ दे दे, मैं तेरा ऐसा बोल दिया हूँ तुम लोग का, कार्तिक की तरफ से एक वीडियो आ रहा है, हिमांशु की तरफ से एक वीडियो आ रहा है। तो मैंने बोला चलो ठीक है, अभी ये वीडियो पड़ा है वर्ल्ड ऑफ डांस का, दे देता हूँ। और जैसे मैंने दे दिया, D+ वालों को बहुत पसंद आ गया। थॉट्स तो not only dance but life के रिलेटेड भी मेरा बहुत नेगेटिव थॉट्स आ रहा था। एंड क्या बोलते हैं, जैसे लॉकडाउन स्टार्ट हुआ तभी कुछ कुछ चीज़ें हुआ मेरे लाइफ में, तो मैं काफ़ी डिप्रेशन में चला गया था। एंड वो निकलते निकलते मेरे को बहुत टाइम लग गया। बट जैसे मैं निकला, आई रियलाइज्ड मैं कि मतलब बहुत सारे बड़े बड़े लोग, वो लोग क्वारंटीन में रह के ही वो लोग अपना आर्ट को एक्सेल कर पाए। So I realize that and I started working. तो मेरे लिए लिटरली ये जो क्वारंटीन था, ये जो लॉकडाउन हुआ है, वो मेरे को बहुत फ़ायदा किया। मैं बहुत ट्रैवल करता था पहले, और ट्रैवल मेरे लिए ना काफ़ी, मेरे को काफ़ी डिप्रेसिंग है। मतलब ट्रैवल करो, अकेला ट्रैवल करो और अकेला वो होटल में रहो, और फिर मेरे को एक ऐसा एक मेंटल सिकनेस है कि मैं बहुत ओवर थिंक करूँ, और मैं अगर वंस वो जाल में फंसता हूँ, जब मैं वो सोचता हूँ, फिर घुसते जाता हूँ, घुसते जाता हूँ, घुसते जाता हूँ, और अचानक मैं गुस्सा होने लगता हूँ सब पे, और कोई किसका ही मैसेज भी आता है तो मैं तभी भी मेरे को ऐसा बहुत गुस्सा आता है। So I used to be like that. तो वो ट्रैवलिंग जब भी कम हुआ तो मेरे को डिप्रेशन भी कम हुआ। एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैंने इंडिया में देखा हूँ और ये बाहर के कंट्रीज़ में नहीं दिखता, वो है कि एकदम खुद खुद का, मतलब not supporting other artist. तो अगर जैसे कि for example Mumbai is very supporting, Mumbai और चेन्नई है, फिर बैंगलोर है, ये लोग आपस में आर्टिस्ट लोगों को बहुत सपोर्ट करते हैं। बट छोटे शहरों में जाता हूँ, वहाँ पे लोग सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, और अगर अपने आसपास का कोई डांसर है जो अच्छा कर रहा है उसको पीछे से खींचना है। तो ये चीज़ अगर रुक जाएगा ना तो किधर ना किधर बहुत आगे जाएगा इंडिया और बहुत सारे टैलेंट्स मिलेंगे। सिर्फ सपोर्ट करो, सिर्फ सपोर्ट, सिर्फ ये एक ही एडवाइस है, सपोर्ट और not giving up. सिर्फ गिव अप मत करो, लगे रहो। और अपने आर्ट के बारे में खुद को पता है, किसी और को नहीं पता है। नेवर टेक एनीबडीज जजमेंट, सिर्फ खुद का जजमेंट रखो, खुद का डिसीजन लो और बस मेहनत करते जाओ। इंशाल्लाह आपको वो डेस्टिनी जल्द से जल्द मिल जाएगा।
that's great.
I hope all the audience जो हमारे व्यूअर्स है, लिसनर्स है, ओके, इस मैसेज को एक पॉजिटिव वे में लेंगे। एंड आपने जो बात भी कही regarding the support, okay, obviously मैंने भी नोटिस किया है बहुत सारे जगह पे, लाइक जो जो नेगेटिव चीज़ें लोग रहते हैं, they try to pull other people down, okay.
या
And आपके साथ ऐसा कुछ सिचुएशन हुआ है जब भी आपको ऐसे आपने
कभी नहीं हुआ है। <laughs> नहीं, actually I have seen a lot of supporting people. मेरे लाइफ में बहुत सपोर्टिंग पीपल भी आए हैं और बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ जो अनहेल्दी क्रिटिक्स बोलते हैं ना, जो मतलब जिनका क्रिटिक्स अगर अपन ने अंदर ले लिया तो अपने दिमाग में पॉइजन बढ़ जाएगा। तो वैसे मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, बट ये मेरे डैड से सीखा है कि मतलब वो सारे कांटे हैं, the cactus बोलते हैं ना, अपना रास्ते के आसपास में सिर्फ कैक्टस उगते हैं ना, तो वो चीज़ को जाके अपन हाथ नहीं लगाएंगे, जितना हाथ लगाएगा उतना चुभेगा। तो वो सिर्फ कैक्टस है, उसको सिर्फ इग्नोर करो और अपना डेस्टिनी पे तुम लोग फोकस करो। तो बस यही मैंने अपने चीज़ों में फोकस किया और नेगेटिव चीज़ों को अपने अंदर लिया ही नहीं। ये मेरे को बहुत काम किया।
That's great. Like आपने आपका एडवाइस जो आपके डैड ने भी दिया।
या।